तो इसका साइड स्टेंड हटा हुआ है एंद फिर भी यहां पे साइड स्टेंड ओम दिखा रहा है अब इसे स्टार्ट करके देखते हैं क्या चक्कर है गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है अब एक काम करते हैं कीक से स्टार्ट करके देखते हैं साइड स्टार्ट हो जाए तो भाई अभी हुआ यह कि मैंने टीवेस वालों को कॉल किया और उनका कहना था कि यह साइड स्टेंड को न जोर से ऐसे खुलना है और जोर से ऐसे उखवर बंद करना है फिर यह साइन यहां पर हट गया अब फिलाल के लिए तो देखता हूं इससे स्टार्ट करके दब स्टार्ट हो गई है तो एक बार इसे टीवेस के सोरूम चलेंगे और चलके दिखाएंगे क्या प्रॉब्लम है एक्षिली यह प्रॉब्लम दो बार हो चुकी है देखते हैं इ स्टार्ट ही नहीं हो रहा था पिर तुमने बोला ना कि जोड से जटका देना है ऐसे तो वहां से वह साइन हट गया ना इसका फिर स्टार्ट हुआ लेकिन पता चले है इसे बीच रास्ते में आदमी फस जाए फिर क्या होगा तुम्हें पोन करूंगा तुम सक्तिमान बन क मज़े मज़े ले रहा हो तुम भी यह भी खुलेगा पूराई को बिच रहे है कंचे वाला तो भाइच सब इसे अभी खुला जा रहा है चले देखते हैं और समझते हैं कि क्या प्रोब्लम है अब बंद हो गया मतलब उल्टा ही काम कर रहा है तो यह दुख काय खतम नहीं होता बे अच्छा यह चाहें तो सेंसर हटा भी सकते है कौन सा यह चाहा खेल इसी का है अगर बंद हो यह तो यह तो यह तो यह निकलता है यह तो यह निकले कां से यह पर पसा रहता है पसता है कि अधो इसे निकल जाके बंद है यह निकल जाए होस्तिने पूना दवाना यह चीज लोग होता ना नोगों यह है कि मैं हमाज गा तब हुआ बीए तार लेना उसको एक जिए निसमें को देखने है ना फिर गाड़ी स्टार्ट हो जाए है तो सेंसर खराब है तो वाई सब यह है पूरे फिल्म का विलेन और इसे एरेस्ट किया जा चुका है तो दोस्तों यह सेंसर है और इसी के कारण वो प्रॉब्लम आ रही है अब यह बिल्कुल खराब हो चुका है अब नई सेंसर लगानी होगी इसकी प्राइस लगभग 700 से 800 रुपे इसकी प्राइस होती है तो भाई यह है पुरानी वाली सेंसर और यह नई वाली सेंसर है तो अभी सेंसर चेंज हो रहा है यह वरेंटी में है और लगाने के बाद देखते हैं तो एक बार सेंसर लगाने का पूरा प्रोसेस देख लेते हैं कर दो प्रोसे से लेई कर्या सकतर हैं कर दो तेखे से लेते हैं दो प्रोसे से कर दो प्रोसे स्वेश्ट करले दिए पीधित को साबक दाए और रए कि अ岁लेजें! द्राव alto प्रॉसेट! मैं पर्षों pellा रिय दूर्टिय। मां वे अ ज़चे नहीं कि खें जी मां आगला अए मां पन्याक 나와 मिनमें अु करफा हो रहा? कि यसम्हें सेंसर का प्रॉब्लम था सेंसर चेंज हुए है उसके बाद ये प्रॉफल तरीके से काम कर रहा है प्रमोध भाई ने спحت किया है और प्रभाई बताएंगे कि किस रीजन से ये खराब हुआता है सेंसर बताओ भाई तो भाई सब अगर ऐसा है तो थोड़ा मजगूत सेंसर बना लेते काहे परेसान कर रहे हो खेर आप लोगों की क्या रहा है कॉमेंट बॉक्स में बताइए चलिए सेंसर खराब हो गई तो इसे चेंज करवाना पड़ा तो अब बात करते है कि इस सेंसर पर हमें कितने दिन की वरेंटी ओफर की जाती है तो यह सेंसर एक साल की वरेंटी के साथ आती है और साथी मैं एक बात आप लोगों को और बताना चाहूंगा कि नई गाडियों पर बहुत सारे पार्ट्स ऐसे होती हैं जिन पर वरेंटी ओफर की जाती हैं ल आपके बाइक की सर्विस on time रहनी चाहिए अगर ऐसा नहीं रहता है तो आपको warranty claim करते time problem हो सकती है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही and I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छे लगी होगी अगर वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कीजिए चली मिलता है उन नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ